Everyone, welcome to Saraswati classes. आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। और यूपीएससी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की जो हमारी सीरीज चल रही थी, जिसमें हम मध्यकालीन भारत के क्वेश्चन को देख रहे थे, तो उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम नेक्स्ट वीडियो को लेके आए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, हिंदू देवी देवताओं तथा मुस्लिम संतों की प्रशंसा में रचित गीतों का संग्रह किताब ए नौरस इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय द्वारा लिखा गया था। और दूसरा है कि भारत में कव्वाली से जाने जाने वाली संगीत शैली के प्रारंभिक रूप के आरंभक अमीर खुसरो थे। तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। तो इसमें से दोनों ही स्टेटमेंट जो है सही है। हिंदू देवी देवताओं तथा मुस्लिम संतों की प्रशंसा के लिए जो गीतों का संग्रह लिखा गया था किताब ए नौरस, वो इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय के द्वारा ही लिखा गया था। इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय जो कि 1556 से 1627 तक रहे थे और ये बीजापुर सल्तनत के आदिल शाही वंश के राजा थे। और बीजापुर के बारे में खास बात क्या है कि यहाँ का जो गुंबद है वो विश्व का दूसरा सबसे विशाल गुंबद है। और दूसरा स्टेटमेंट है कि भारत में कव्वाली से जाने जाने वाली संगीत शैली के प्रारंभिक रूप के आरंभिक अमीर खुसरो थे। अमीर खुसरो का जन्म हुआ था 1253 में और ये 1325 तक रहे थे। ठीक है, इनके बारे में कुछ और बातें जान ले, ले जान लेते हैं। ये एक प्रमुख कवि थे, शायर थे, गायक और संगीतकार भी थे। और इनका जो परिवार था वो कई पीढ़ियों से राज दरबार से संबंधित था। अमीर खुसरो ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने दिल्ली के आठ सुल्तानों का शासन देखा था। अमीर खुसरो के बारे में कहा जाता है कि ये प्रथम मुस्लिम कवि थे जिन्होंने हिंदी का खुलकर प्रयोग किया था और इन्हें हिंदी का यानी हिंद का तोता भी कहा जाता है। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाएंगे। इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय बीजापुर का शासक था जिसने किताब नौरस की रचना की। अमीर खुसरो को भारत में कव्वाली के पिता के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई? पहला स्टेटमेंट है, उनके एक महत्वाकांक्षी कुलीन व्यक्ति ने कपट से छुरा मारकर उनकी हत्या कर दी। दूसरा है, पंजाब पर अधिकार जमाने के लिए गजनी के शासक ताजुद्दीन यल्लोद के साथ हुए युद्ध में उनकी मृत्यु हुई। तीसरा है, बुंदेलखंड के किले कालिंजर का घेरा डालते समय उन्हें चोट लगी जिनके कारण बाद में उनकी मृत्यु हो गई। चौथा है, चौगान की क्रीड़ा के दौरान अश्व से गिरने के पश्चात उनकी मृत्यु हुई। तो जो कुतुबुद्दीन ऐबक थे वो दिल्ली के संस्थापक, जो दिल्ली सल्तनत थी उनके संस्थापक और गुलाम वंश के जो है पहले सुल्तान थे।
कुतुबुद्दीन ऐबक जो है मोहम्मद गोरी के गुलाम थे। उस समय क्या था, गुलामों की जो, गुलामों को जो है सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? लाहौर में। और इन्होंने कुतुब मीनार की नींव भी डाली थी, लेकिन उसे पूरा नहीं कर पाए क्योंकि उससे पहले ही उनकी मृत्यु हो गई थी। तो इस प्रकार इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी इनकी मृत्यु हुई थी चौगान की क्रीड़ा के दौरान अश्व से गिरने के पश्चात। कुतुबुद्दीन ऐबक की 1210 में चौगान खेलते हुए घोड़े से गिरकर जो है मृत्यु हो गई। इसके बाद आराम शाह गद्दी पर बैठा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने उत्तर भारत में 1206 में प्रथम स्वतंत्र तुर्की साम्राज्य की नींव डाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही कालानुक्रम को जो है दर्शाता है? ऑप्शन ए है शंकराचार्य, रामानुज या चैतन्य। ऑप्शन बी है रामानुज, शंकराचार्य और चैतन्य। ऑप्शन सी है रामानुज, चैतन्य और शंकराचार्य। और डी है शंकराचार्य, चैतन्य और रामानुज। तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। तो कौन किस समय में था? जो शंकराचार्य थे ये थे नौवीं शताब्दी में। रामानुज 1017 से कब से कब तक रहे थे? ये रहे थे 1017 से ग्यारह तक, जो रामानुज है। और शंकराचार्य जी थे ये नौवीं शताब्दी में थे। और चैतन्य कब? ये थे 1486 से 1533 तक। तो सबसे पहले कौन थे? नौवीं शताब्दी में शंकराचार्य। सबसे पहले शंकराचार्य इन दोनों में है, तो ये दो तो वैसे ही गलत हो जाएंगे। और उसके बाद रामानुज और चैतन्य कब थे? 1486 से 1533। तो इस प्रकार इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सबसे पहले आए थे शंकराचार्य, उसके बाद में रामानुज और लास्ट में चैतन्य। सही कालानुक्रमिक क्रम निम्न है। शंकराचार्य नौवीं शताब्दी में है, रामानुज जो है 1017 से ग्यारह सौ सैंतीस तक है और चैतन्य जो है 1486 से 1533 ईस्वी तक है। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, नरसिम्हा सुलु ने संगम वंश का अंतिम अंत किया। संगम वंश का अंत किया, यहाँ पे आएगा तुलु वंश।
नरसिम्हा तुल्लु ने संगम वंश का अंत किया और उसने राज सिंहासन छीनकर तुल्लु वंश का आरंभ किया। दूसरा स्टेटमेंट है, वीर नरसिम्हा ने अंतिम तुल्लु शासक को जो है गद्दी से उतारकर राज सिंहासन छीना। तीसरा है, वीर नरसिम्हा के उत्तरवर्ती उनके अनुज कृष्ण देवराय थे। और चौथा है, कृष्ण देवराय के उत्तरवर्ती उनके जो है सौतेले भाई जो है अच्युत राय थे। तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही आंसर है। तो इसमें चारों ही ऑप्शन जो है सही है, एक, दो, तीन और चार, ठीक है। जो विजयनगर साम्राज्य था उसमें सबसे पहले कौन सा वंश आया था? सबसे पहले आया था संगम वंश, उसके बाद में आया था सालव वंश, उसके बाद में आया था तुल्लु वंश, उसके बाद में आया था अराविदु राजवंश। तो सुल्लु वंश की जगह यहाँ पे शालव वंश, तुल्लु नहीं शालव वंश, क्योंकि शालव वंश ने अंत किया था संगम वंश का, तो यहाँ पे सलव वंश आ जाएगा। और उसने राज सिंहासन छीनकर सालव वंश का अंत किया था। और वीर नरसिम्हा ने जो है अंतिम सलव वंश को गद्दी से उतारकर राज सिंहासन छीना। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर इस जो फोर है डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नरसिम्हा सुल्लू ने संगम वंश को समाप्त कर राज सिंहासन पर अधिकार कर लिया और सुल्लू वंश की सालो वंश की नींव डाली। वीर नरसिम्हा ने अंतिम सालव शासक को गद्दी से उतारकर तुल्लू वंश की स्थापना की। वीर नरसिम्हा के उत्तरवर्ती कृष्ण देवराय एवं कृष्ण देवराय के उत्तरवर्ती शासक अच्युत राय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक निम्नलिखित में से कौन था? फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक शाह द्वितीय, सी है ना, नासिर उद्दीन महमूद और डी है नसरत शाह। तो दिल्ली सल्तनत की तुगलक राजवंश का अंतिम शासक हमें बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा Nasir Uddin Mahmud. Option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। तुगलक वंश की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक ने की थी और कब की थी? 1320 ईस्वी में। और नासिरुद्दीन मोहम्मद जो है तुगलक वंश का अंतिम शासक था। गयासुद्दीन रहे थे तेरह सौ, गयासुद्दीन तुगलक कब से कब तक थे? 1320 से 1414 तक ये रहे थे। सबसे पहले कौन सा वंश आया था? गुलाम वंश, उस इसे हम मामलुक वंश भी कहते हैं। दूसरे नंबर पे था खिलजी वंश, फिर आया तुगलक राजवंश, चौथे नंबर पर आया सैयद राजवंश और पांचवें नंबर पर था लोधी राजवंश। उसके बाद जो है इब्राहिम लोदी को बाबर ने हराया और मुगल साम्राज्य की स्थापना कर दी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहमदनगर के निजाम शाही वंश का अंत कैसे हुआ? अहमदनगर की अगर हम बात करें तो ये पड़ता है महाराष्ट्र में। ठीक है, तो चलिए इसके चारों स्टेटमेंट देखते हैं। पहले पहला स्टेटमेंट है, अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिलाकर हुसैन शाह को आजीवन कारावास दिया गया। दूसरा स्टेटमेंट है, मुगल सेना ने दौलताबाद किला ध्वस्त कर दिया और अहमदनगर के निजाम उल मुल्क की हत्या कर दी। तीसरा है, फतेह खान ने निजाम उल मुल्क की रा, राजगद्दी छीन ली। और चौथा स्टेटमेंट है, 1631 ईस्वी में मुगलों के साथ युद्ध में मलिक अंबर पराजित हुआ और संपूर्ण राज परिवार जो है मुगल सेना द्वारा मार दिया गया। तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही है, यानी उनका अंत कैसे हुआ था अहमदनगर के निजाम शाही वंश का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिलाकर हुसैन शाह को आजीवन कारावास दे दिया गया। हुसैन शाह जो अहमदनगर के निजाम वंश, निजाम शाही वंश का शासक था। निजाम शाह वंश के मलिक अहमद ने चौदह सौ अठानवे ईस्वी में अहमदनगर की स्थापना की थी। स्थापना किसने की थी अहमदनगर की? निजाम शाह वंश के मलिक अहमद ने। शाहजहां ने 1633 ईस्वी में इसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख गुरुओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बंदा बहादुर को गुरु तेग बहादुर ने सिखों का सैन्य प्रमुख नियुक्त किया। दूसरा है, गुरु अर्जन देव सिखों के गुरु गुरु रामदास के पश्चात बने। और तीसरा है, गुरु अर्जन देव ने सिखों को उनकी अपनी लिपि गुरुमुखी दी थी। तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। तो पहला स्टेटमेंट हम देखते हैं कि बंदा बहादुर को गुरु तेग बहादुर ने सिखों का सैन्य प्रमुख बनाया था। तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा, क्योंकि बंदा बहादुर को गुरु गोविंद सिंह ने सिखों की सेना का प्रमुख नियुक्त किया था। ठीक है, तो यहाँ पे दिया गया है गुरु तेग बहादुर, जबकि यहाँ पे क्या आएगा, गुरु गोविंद सिंह। तो पहला स्टेटमेंट इसका गलत हो जाएगा। दूसरा है, गुरु अर्जन देव सिखों के गुरु गुरु रामदास के पश्चात बने, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाएगा। तीसरा है, गुरु अर्जन देव ने सिखों को उनकी अपनी लिपि गुरुमुखी दी थी, ये भी स्टेटमेंट सही हो जाएगा, जबकि यहाँ पे गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे गुरु तेग बहादुर नहीं, यहाँ पे आएगा गुरु गोविंद सिंह, क्योंकि बंदा बहादुर को गुरु गोविंद सिंह ने सिखों का सैन्य प्रमुख नियुक्त किया था। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
तो सिखों के कुल कितने गुरु हुए थे? दस। पहले कौन थे? गुरु गोविंद सिंह, सॉरी गुरु नानक देव। दूसरे नंबर पर थे गुरु अर्जन देव, तीसरे थे गुरु अमरदास, चौथे थे गुरु रामदास, पांचवें नंबर पर थे गुरु अर्जन देव, छठे नंबर पे थे गुरु हरगोविंद, सातवें नंबर पे गुरु हरराय, आठवें नंबर पे थे गुरु हरकिशन और नौवें नंबर पे गुरु तेग बहादुर और जो अंतिम और दसवें नंबर पे थे गुरु गोविंद सिंह, जो सोलह सौ पिचहत्तर ईस्वी से सोलह सौ निन्यानवे तक रहे थे। तो ये दस गुरु जो है सिख धर्म से संबंधित हैं। बंदा बहादुर को गुरु गोविंद सिंह ने सिखों की सेना का प्रमुख नियुक्त किया। रामदास के पश्चात गुरु अर्जन देव जो हुए, जिन्होंने सिखों को गुरुमुखी लिपि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से वृहद मंदिर की प्रारंभिक अभिकल्पना तथा निर्माण सूर्य सूर्यवर्मन के राज्यकाल के दौरान हुए? श्री मरियप्पन मंदिर का, बी है अंकोरवाट मंदिर, सी है वाटू केव्ज मंदिर और डी है कामाख्या मंदिर। कामाख्या मंदिर कहाँ पे है? असम में। तो हमें इसका कौन सा आंसर सही है ये बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है अंकोरवाट मंदिर जो है इसका सही आंसर होगा, जिसका निर्माण सूर्यवर्मन के राज्यकाल के दौरान हुआ था। अंकोरवाट की मंदिर की हम बात करें तो ये कहाँ पे है? कंबोडिया में, और दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक है ये। अंकोरवाट मंदिर का पुराना नाम था यशोधरपुर और इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा। कब, कब से कब तक थे ये? ये थे 1112 से ग्यारह सौ तिरपन ईस्वी तक। इस इनके ही शासनकाल में अंकोरवाट मंदिर का निर्माण कंबोडिया में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। अंकोरवाट का मंदिर जो है हिंदू देवता विष्णु को समर्पित है। इसका निर्माण सूर्यवर्मन द्वितीय के राज्यकाल में प्रारंभ हुआ और यह विश्व की सबसे बड़ी धार्मिक इमारत है और ये इन यूनेस्को की जो है विश्व धरोहर में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब राजा वोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? ऑप्शन ए है Sadashiv, option B Tirumal, option C Ranga द्वितीय या ऑप्शन डी वेंकट द्वितीय। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि राजा वोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना कब की थी, तो ये की थी 1612 ईस्वी में। तो इस समय कौन था? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी वेंकट द्वितीय उस समय जो है विजयनगर साम्राज्य के शासक थे।
राजा वोडियार ने 1612 ईस्वी में मैसूर राज्य की स्थापना की। इनके समकालीन विजयनगर का शासक वेंकट द्वितीय था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1613 में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को कहाँ एक कारखाना स्थापित करने की अनुमति मिली? तो 1613 में कहाँ पे मिली थी अनुमति? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सूरत में मिली थी। और उस समय जहांगीर के शासनकाल में 1613 ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में एक कारखाना स्थापित करने की अनुमति मिली और इस समय मुगल शासक जहांगीर था। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले कथन दिया गया है और उसके बाद में दिया गया है कारण, तो हमें बताना है कि क्या कथन और कारण दोनों सत्य है। मोहम्मद बिन तुगलक ने एक नया स्वर्ण सिक्का जारी किया जो इब्न इब्न बतूता द्वारा दिनार कहलाया गया और कारण है कि मोहम्मद बिन तुगलक पश्चिम एशियाई तथा उत्तरी अफ्रीकी देशों के साथ व्यापार में अभिवृद्धि के लिए स्वर्ण सिक्कों की टोकन मुद्रा जारी करना चाहता था। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है क्या? नहीं, पहला स्टेटमेंट तो इसमें सही है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने एक नया स्वर्ण सिक्का जारी किया जो इब्न तुता इब्न बतूता द्वारा दिनार कहलाया गया, लेकिन दूसरा स्टेट स्टेटमेंट जो है इसमें गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ए सही है परंतु आर गलत है, क्योंकि उसने बहुत सी सांकेतिक मुद्राएं जारी कर, करने का प्रचलन जो है प्रारंभ किया था, न कि किन्हीं देशों के साथ व्यापार के लिए। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने जीवन में कई प्रयोग किए सिक्कों से संबंधित। इसी के तहत उसने सांकेतिक मुद्रा जारी करने के लिए कांसे के सिक्कों का प्रचलन प्रारंभ किया। ये इसकी घोर असफल योजनाओं में से एक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली की राजगद्दी पर अफगान शासकों के शासन का निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? पहला है सिकंदर शाह इब्राहिम लोदी, बहलोल खान लोदी, सिकंदर शाह बहलोल खान या लो बहलोल खान लोदी या इब्राहिम लोदी, और तीसरा है बहलोल खान लोदी, सिकंदर शाह या इब्राहिम लोदी, चौथा है बहलोल खान लोदी, इब्राहिम लोदी या सिकंदर शाह। तो सिकंदर शाह का शासन कब से कब तक था? ये रहे थे चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी तक सिकंदर शाह। और इब्राहिम लोदी कब से कब तक थे? ये थे पंद्रह सौ सत्रह से पंद्रह सौ छब्बीस। पंद्रह सौ छब्बीस में क्या हुआ था? पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी जिसमें इब्राहिम लोदी को बाबर ने हरा दिया था। और बहलोल खान लोदी, बहलोल खान लोदी थे चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी। देखिए, अगर हमें इस बात का पता होगा कि अंतिम जो लोधी वंश का अंतिम शासक जो था वो इब्राहिम लोधी था, तो आधा से ज़्यादा हमारा इसी में आसान हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों तो वैसे ही गलत हो जाएंगे, ए और डी तो, क्योंकि अंतिम कौन था? इब्राहिम लोधी। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर है कि सबसे पहले बहलोल खान लोधी थे पंद्रह सौ चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी के बीच में, सॉरी सॉरी चौदह सौ नवासी से आएगा यहाँ पे, ये सेम लिख दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहले कौन थे? बहलोल लोधी चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी के बीच में, और उसके बाद में थे सिकंदर शाह जो चौदह सौ नवासी में बहलोल लोधी की मृत्यु के बाद में बने थे और पंद्रह सौ सत्रह तक रहे थे, और इब्राहिम लोधी जो है पंद्रह सौ सत्रह से पंद्रह सौ छब्बीस में रहे, छब्बीस तक रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगत तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? बाबर के, अकबर के, जहांगीर के, औरंगजेब के। तो तुकाराम कब से कब तक रहे थे? ये रहे थे सोलह सौ आठ ईस्वी से सोलह सौ पचास तक। तो उस समय कौन से राजा का शासन था, कौन से मुगल राजा का? तो उस समय था जहांगीर का। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तुकाराम जो है सोलह सौ आठ से सोलह सौ पचास तक जो रहे थे, मराठा भगत संत तथा कृष्ण के अनुयायी थे। ये दो मुगल शासकों के समकालीन थे, जहांगीर सोलह सौ पाँच और सोलह सौ सत्ताईस तक और शाहजहां के सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन तक। ऑप्शन में शाहजहां नहीं है तो देख लीजिए आप, तो ये इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन थे? ऑप्शन ए है अकबर के शासन में एक महत्वपूर्ण सैन्य कमांडर, बी है शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहासकार, औरंगजेब का एक महत्वपूर्ण सामंत तथा विश्वास पात्र, और डी है मोहम्मद शाह के शासन में एक इतिवृत्तकार तथा कवि थे। तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा जो है सही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ये शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहासकार था। कौन? अब्दुल हमीद लाहौरी।
अब्दुल हमीद लाहौरी एक यात्री था जो शाहजहां के शासन में भारत आया था, जिसने शाहजहां के राजकीय इतिहास, जो शाहजहां ने इसे क्या किया था, राजकीय इतिहासकार जो नियुक्त किया। इसने बादशाहनामा पुस्तक की रचना की जिसमें शाहजहां के काल का विवरण है। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछा पूछा जा सकता है कि बादशाहनामा की रचना किसने की थी, तो आप इसे अच्छे से याद रखेंगे किसने की थी, अब्दुल हमीद लाहौरी में। और इसमें किसके बारे में बताया गया है, शाहजहां के शासनकाल का जो विवरण है इसके अंदर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन तक्षित स्तंभ संगीत में स्वर निकलते हैं, कहाँ अवस्थित है? तो ये अवस्थित है ऑप्शन नंबर सी यानी हम्पी में। विजय विट्ठल मंदिर हम्पी में अवस्थित है। और हम्पी जो थी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी, जिसका निर्माण करवाया गया था कृष्णदेव राय के द्वारा। ठीक है, विजय विट्ठल विट्ठल मंदिर जो है हम्पी में अवस्थित है, जो विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी और इसका निर्माण जो है कृष्णदेव राय के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट के काल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया? अकबर के शासनकाल में, जहांगीर के, शाहजहां के या डी औरंगजेब के? तो इसका आंसर तो आप सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर बी। इसका शासन किसके शासनकाल में हुआ था? जहांगीर के शासनकाल में। उस समय जहांगीर के शासन काल में वो विलियम हॉकिंस जो है इनके दरबार में आया था। और पिछले पिछले क्वेश्चन में हमने देखा भी था कि जहांगीर ने सूरत में जो है 1613 ईस्वी में फैक्ट्री खोलने की अनुमति अंग्रेजों को दे दी थी। अब इस, इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार में आया। इसने जहांगीर से सूरत में जो है 1613 ईस्वी में फैक्ट्री खोलने की अनुमति प्राप्त की थी। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, जहांगीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? भद्राचलम में, चिदम्बरम में, हम्पी में या श्री कालहस्ती में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विरूपाक्ष मंदिर स्थित है ऑप्शन नंबर सी यानी हम्पी में। हम्पी कहाँ पे है? ये कर्नाटक राज्य में है। कर्नाटक राज्य में हम्पी जो है तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित स्थित था हम्पी, और ये यूनेस्को की जो है विश्व धरोहर स्थल है। और विरूपाक्ष मंदिर बनाया गया है द्रविड़ शैली में। माना जाता है कि जो हम्पी ही है ना, वो ही रामायण काल का किष्किंधा है, और यहाँ भगवान शिव के विरूपाक्ष रूप की पूजा की जाती है। और जो यहाँ का शिवलिंग है वो रावण और भगवान शिव से संबंधित है। तो चलिए अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक के हम्पी में तुंगभद्रा नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है। अब ये एक जो है विश्व धरोहर है और इसका निर्माण कृष्ण देवराय ने 1509 में करवाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची दो के साथ सूची एक का मिलान कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। तो एक तरफ में हमें प्रसिद्ध मंदिर दिए गए हैं, दूसरी तरफ राज्य दिए गए हैं और हमें बताना है कि कौन सा मंदिर जो है किस राज्य में स्थित है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि कौन सा किस राज्य में। विद्याशंकर मंदिर, विद्याशंकर मंदिर कहाँ पे है? कर्नाटक में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक और दूसरे का, यानी विद्यासागर मंदिर कर्नाटक में। दूसरा है राज राजरानी मंदिर। राजरानी मंदिर स्थित है उड़ीसा के भुवनेश्वर में। तीसरा कदरिया मंदिर, कंदरिया मंदिर कहाँ पे है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश के खजुराहो में। तो सी का थ्री। चौथा बच गया भीमेश्वर मंदिर, यानी ये है आंध्र प्रदेश में। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ए का दो, बी का चार, सी का तीन और डी का एक। भीमेश्वर मंदिर काकीनाडा आंध्र प्रदेश में है, कदरिया मंदिर जो है खजुराहो में, खजुराहो मध्य प्रदेश में है, राजरानी मंदिर भुवनेश्वर उड़ीसा में है और विद्याशंकर मंदिर जो अंगेरी कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री किसकी अनुमति से स्थापित की थी? तो ये क्वेश्चन तो अभी हमने पहले भी देखा है। तो इस तरह से यूपीएससी में कई बार क्वेश्चन रिपीट भी हो जाते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम ने विलियम हॉकिंस को जो है जहांगीर के दरबार में कारखाने खोलने की अनुमति प्राप्त करने के उद्देश्य से भेजा। देखिए क्वेश्चन वही है लेकिन उसे थोड़ा घुमा के पूछा गया है, क्वेश्चन को आंसर बना दिया गया है। तो आप क्वेश्चन और आंसर दोनों को अच्छे से देख लें और अच्छे से उसका एक्सप्लेनेशन देख लें, क्योंकि किसी भी क्वेश्चन को किसी भी तरह से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज की सीरीज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जो है भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक नहीं था? नागार्जुन, त्यागराज, तुकाराम या वल्लभाचार्य? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी नागार्जुन। नागार्जुन जो है भक्ति आंदोलन का प्रस्तावक नहीं था। नागार्जुन भक्ति काल के पहले जो है पहले के दार्शनिक थे, भक्ति आंदोलन से पहले के, ये माध्यमिका दर्शन के प्रणेता थे। तो आज की हमारी वीडियो यहीं समाप्त होती है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।